तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे catbreeding से रिलेटेड और मैं इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स कवर करूंगा, जैसे क्या एज होती है कैट को क्रॉस कराने की और कैसे हम एक परफेक्ट पार्टनर उसका चूज़ कर सकते हैं कि कौन सा कैट सही रहेगा क्रॉस कराने के लिए और क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं इसमें और काफ़ी सारी चीज़ें मैं इसमें डिस्कस करूंगा। तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इसमें इसको देखने, इस वीडियो को देखने के बाद आपको सारे डाउट एकदम क्लियर हो जाएंगे, आपके पास कोई भी डाउट नहीं रहेगा catbreeding से रिलेटेड। तो अभी हम लोग ने एक मेल कैट सेलेक्ट किया है जिसको अभी हम लोग लेने जा रहे हैं और उसका हम लोग अपनी कैट से क्रॉस कराएंगे और आप लोग को दिखाएंगे भी कि हमने किस रीजंस की वजह से, किन रीजंस की वजह से हमने वो कैट चूज़ किया है और आप लोगों को भी बताएंगे कि आप अपनी कैट के अकॉर्डिंग कौन सा बेस्ट मेल उसका पार्टनर रहेगा उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो अभी जैसा आप सब लोग देख सकते हैं कि हम जो मेल कैट था हमारा वो हम लेके आ चुके हैं और हमने उसको एक बास्केट में रखा हुआ है और अपनी फ़ीमेल कैट को हमने खुला रखा है। इस, इसको हमने इसलिए किया है ताकि अपनी फ़ीमेल कैट अच्छे से सोशलाइज हो जाए उस मेल से और उस पर ज़्यादा अटैक ना करे, क्योंकि जैसे जनरली फ़ीमेल कैट्स ही मेल पे अटैक करती हैं क्रॉस के टाइम और इसमें मेल को इंजरी हो सकती है। और जैसे जिनकी कैट हमेशा से ही अलग रहती है, सिंगल जिन्होंने रखी हुई है एक कैट, उनके साथ तो ज़्यादा ही ये प्रॉब्लम आती है। तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि आप पहले थोड़ी देर 10-15 मिनट रख के ऐसे उसको सोशलाइज़ कर लें और अपने कैट को अच्छे से फैमिलियर हो जाने दें उस मेल कैट से, ताकि वो मेटिंग के टाइम कोई भी प्रॉब्लम ना क्रिएट करे। और अभी हम फीमेल को स्विच, मेल को स्विच करके फीमेल को बंद कर देंगे ताकि मेल अपना एडजस्ट हो जाए अपना सराउंडिंग में और अच्छे से क्रॉस कर पाए, क्योंकि अभी मेल हम लोग दूसरी जगह से लाए हुए हैं तो वो थोड़ा सा हेजिटेट करेगा, थोड़ा सा हिचकिचाएगा क्रॉस करने के टाइम, तो इसलिए हम लोग उसको सोशलाइज हो जाने देंगे एरिया में।
अभी हमने मेल को बाहर निकाल दिया है और मेल अपना सराउंडिंग्स में देख रहा है कि कैसे क्या है सब। और आप मेल की क्वालिटी देखें, साइज़ देखें मेल का, मेरी तीन उंगलियों के बराबर इसका एक पॉ है और ये आप मेल जैसे देख सकते हैं पंच फेस में है। और मैंने पंच फेस इसलिए प्रेफर किया क्योंकि मेरी कैट जो है वो डॉल फेस में है और डॉल फेस और पंच फेस के बच्चे काफ़ी प्यारे आते हैं। लेकिन अगर आप जैसे डॉल फेस का एक्सट्रीम पंच के साथ करा देंगे तो उनके बच्चे सही नहीं आते हैं। जैसे उन, उनका किसी का मुंह टेढ़ा हो जाएगा, किसी की आंख टेढ़ी हो जाएगी और मतलब इन जनरल बच्चे अच्छे नहीं आते हैं, देखने में वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसलिए मैंने ये प्रेफर किया। और अभी यहाँ आप देखें, यहाँ मैंने अपनी फ़ीमेल कैट को अंदर बंद कर दिया है और मेल कैट उसके पास ही है और वो मेल कैट अपना पूरा एरिया देख रहा है और फीमेल कैट को इसलिए मैंने बंद कर दिया ताकि वो परेशान ना करे उसको। और अभी थोड़ी देर मैं फीमेल कैट को अभी 10-15 मिनट बंद रखूँगा, उसके बाद मैं खोल दूँगा इसको भी, ताकि ये दोनों आपस में अच्छे से सोशलाइज हो जाएं और फिर आगे क्रॉस कर सकें। और ये देखिए अभी मैंने फीमेल कैट को जस्ट खोला ही है और ये लोग आपस में सोशलाइज हो रहे हैं धीरे-धीरे। और अब ये तो अभी ये लोग देखिए आप क्रॉस कर रहे हैं, मेल कैट ने फीमेल कैट को पकड़ लिया है। और जब तक ये क्रॉस करते हैं तब तक मैं आपको बाकी डिटेल्स बता देता हूँ कि कैसे किस टाइम पे मैच्योर हो जाती है हमारी कैट, जिससे वो ब्रीडिंग के लिए रेडी हो जाए। और ये मैं आपको पहले भी एक इससे पहले वाली वीडियो में बना बता चुका हूँ जो मैंने बनाई थी, और मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। तो जो हमारी फ़ीमेल कैट होती है वो पर्शियंस में जो देखा गया है वो ऑलमोस्ट छः से आठ महीने के आसपास वो पहली हीट पे आती है। और काफ़ी सारे लोग ये गलती कर देते हैं कि जैसे उनकी कैट हीट पे आती है तुरंत वो बिना उसकी एज देखे हुए उसको क्रॉस के लिए दे देते हैं। फिर उस टाइम तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्रॉस हो जाता है, लेकिन फिर जब डिलीवरी का टाइम आता है तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, जैसे बच्चे डिलीवर नहीं हो पाते हैं सही से, और या फिर एज से पहले टाइम जो इनका टाइम होता है बच्चे डिलीवर करने का, उससे पहले ही बच्चे डिलीवर कर देती है फ़ीमेल, जिसकी वजह से वो बच्चे मर जाते हैं और या फिर सही से पल नहीं पाते हैं। और एक और प्रॉब्लम आती जैसे कि आपकी कैट अगर इमेच्योर है तो उसमें मतलब अच्छे से मिल्क नहीं बनेगा तो वो बच्चों को फीड ही क्या कराएगी, तो ऐसी प्रॉब्लम्स भी आती हैं। इसलिए मैं आपसे सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कुछ टाइम रुक जाएं। जैसे मैंने अपनी कैट का पहला क्रॉस डेढ़ साल के अप्रॉक्स कराया था, जब वो डेढ़ साल की हो गई थी तो उसने पहली बार में छः किटन्स दिए थे, जिसमें से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई थी, एकदम अच्छे से डिलीवरी हो गई थी, सारे बच्चे उसने अच्छे से पाल भी दिए थे। और अभी मैं इसका सेकेंड टाइम क्रॉस करा रहा हूँ, तो मैं शायद इतना एक्सपीरियंस है मुझे ताकि मैं आप लोग को बता सकूँ क्या सही है क्या गलत। और बात कर लेते हैं अब अपने मेल कैट की। तो मेल जो होते हैं वो अप्रॉक्सीमेटली दो साल, दो साल नहीं डेढ़ साल के अप्रॉक्स वो भी मैच्योर हो जाते हैं। और आपको पता कैसे चलेगा, मेल जब मैच्योर हो जाता है तो वो अपना एरिया बनाने के लिए स्प्रेइंग करता है, जैसे जगह जगह वो टॉयलेट करता है, आप सिंपल भाषा में समझ लें, स्प्रेइंग करता है। तो उससे हम आइडिया लगा सकते हैं कि हमारा मेल जो है वो भी मैच्योर हो चुका है। और सबसे ज़रूरी बात, जो आप अगर अपनी कैट को पहली बार क्रॉस करा रहे हैं, जिनका मतलब जिस कैट का फर्स्ट टाइम क्रॉस है, मतलब उससे पहले उसने कभी भी क्रॉस नहीं किया, तो उसको आप कोशिश ये करें कि पहले आप मेल का साइज, आप फीमेल का साइज़ देख लें और मेल का साइज़ देख लें कि क्या कैसा साइज़ है। और अगर फीमेल आपकी काफ़ी कम साइज़ की और मेल आप एकदम बड़ा सा ले लेंगे उसके लिए, तो वो सही से बच्चे डिलीवर नहीं कर पाएगी, उसके बच्चों में प्रॉब्लम आ जाएगी डिलीवरी के टाइम।
और जो हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट आता है, जिसको लेके मैं खुद जब मैंने पहली बार क्रॉस कराया तो मैं बहुत कंफ्यूज था, वो आता है कि जैसे जिनके पास फ़ीमेल कैट है उनको कैसे, मतलब उनको क्या करना चाहिए, या उनको फ़ीमेल कैट अपनी किसी के पास दे के आनी चाहिए, या जैसे मैं मेल लाया था वैसे मेल लेके आना चाहिए। तो दोनों ही केस आप कर सकते हैं, लेकिन जब आप फ़ीमेल कैट जिसको भी दें, अगर आप क्रॉस करा रहे हैं कहीं बाहर से किसी थर्ड पर्सन से, तो आपको कैसे पता चलेगा कि मतलब फ़ीमेल आपकी क्रॉस हुई है कि नहीं, और बाहर इसका चार्ज भी पड़ता है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी फ़ीमेल क्रॉस हुई है या नहीं। तो आप ये कर सकते हैं प्रिकॉशन के लिए, जैसे जब आप अपनी फ़ीमेल क्रॉस के लिए दें और जो आप जो भी आपको अमाउंट पे करना है वो पे करें, तब आप उससे एक बात कह दें कि भाई जो है जब इसका क्रॉस हो जाएगा तो जिस टाइम इसका क्रॉस हो रहा होगा उसकी मुझे एक वीडियो भेज देना, जिससे मुझे पता चल पाए कि क्रॉस हुआ भी है या नहीं। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस चीज़ में काफ़ी सारे लोगों के साथ फ्रॉड हो चुका है और काफ़ी सारी चांसेस भी रहते हैं कि फ्रॉड हो, तो इसलिए आप अपने प्रिकॉशन के लिए, बाकी वो मना नहीं करेगा कि वीडियो ना दे, तो आप उससे वीडियो के लिए वीडियो के लिए मांग सकते हैं। और सेकंड जो मैं करता हूँ, जैसे मैं मेल घर ले आया था, तो वो आप कोशिश करें कि कोई अच्छा बढ़िया सा स्टड लेके आए जिसका आपको पता हो कि वो पहले भी क्रॉस कर चुका है, क्योंकि उसकी हैंडलिंग काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती है। और बात रही कि कैसे पता चलेगा कि क्रॉस प्रॉपर हुआ है या नहीं, उसके लिए आप ये वीडियो देखें। जो ये फ़ीमेल ने लास्ट में आवाज़ निकाली थी, इसको आप एक तरीके से इंडिकेशन समझ सकते हैं कि आपकी फ़ीमेल का एक प्रॉपर क्रॉस हो चुका है और अब आपकी female in future kittens deliver करेगी। और तो काफ़ी लोग को ये डाउट होगा कि हम किस टाइम अपनी फ़ीमेल के लिए मेल लाएँ, तो आप हीट के तीसरे दिन, अप्रॉक्सीमेटली तीसरे दिन आप ला सकते हैं एक मेल। और काफ़ी लोग को अब ये भी डाउट आ रहा होगा कि हमको कैसे पता चलेगा कि हीट का कौन सा दिन चल रहा है, तो आपको डे वन से नोट करना है कि आपकी कैट कब हीट पे आई थी और उसी हिसाब से आपको मेल बाद में लाना है। तो होपफुली आपको सारे पॉइंट्स एकदम क्लियर हो गए होंगे, और फिर भी अगर कोई डाउट बचता है तो आप उसको कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूँगा अगर मैं कर सका तो।
मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.